हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं filmykhichdi, मैं हूं रूना आशीष और चलिए आज कुछ सीरियल की बात करते हैं। और मैं बात करने वाली हूं Anupama की, Udariaya की, बिग बॉस की और yerishtakyakehlatahai की। शुरू करते हैं। Anupama सीरियल मुझे बहुत पसंद है, स्पेशली इतना स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर दिखाया है कि यू गेट इंस्पायर्ड। बहुत अच्छा लिखावट भी है, बहुत अच्छी उसकी पोर्ट्रेयल भी है। तो अभी जो लेटेस्ट है, आप तो जानते हैं कि वनराज चाहता है कि कैसे Anupama सब चीज़ों को संभाल ले और कोई छोड़ कर ना जाए। तो बाबूजी को भी वो मना लेती है और मुझे ऐसा लगता है कि वहाँ रुक भी जाएंगे। लेकिन एक बात कहते हैं बाबूजी Anupama अपनी बेटी से कि ज़िंदगी में जो आना चाहता है, ख़ास करके अनुज, अगर वो आना चाहता है तो रुकना मत। और फिर साथ ही में एक प्रोसेशन जा रहा होता है, राधा कृष्ण की मूर्ति होती है उसमें, उसी में से एक थाल में से वो कुमकुम उठाते हैं और तिलक कर देते हैं। और मुझे लगता है यहाँ पर Anupama का एक और नया सफ़र शुरू होने वाला है। दूसरे सीरियल की बात करती हूँ, Udariaya की बात करती हूँ। Udariaya में फतेह, तेजो, जैस्मिन और अंगद की ये चारों की गुत्थम गुत्थी चल रही है, आप देख रहे हैं। और धीरे धीरे फतेह को रियलाइज़ हो रहा है कि to pick up stones he left the diamond, यानी कि जैस्मिन की वजह से उन्होंने डायमंड जैसी मूल्यवान बहुमूल्य अपनी तेजो को छोड़ दिया है। और मुझे लगता है आगे आने वाले दिन में जब जैसे भी इसका इंगेजमेंट हो जाती है, कुछ भी बात, बात आगे बढ़ जाती है, तब जाके फतेह कोई तो एक ऐसा स्टेप लेने वाला है जिसकी वजह से हो सकता है तेजो वापस लौट आए या सिचुएशंस ऐसी हो जाए, क्योंकि एक्चुअली फतेह के घर वाले तो यही चाहते हैं। चलिए बात करती हूँ yerishtakyakehlatahai कि बहुत अच्छा लगता है मुझे ये सीरियल। मैं बहुत बार सीरियल कवर करने जाती थी और वहाँ पर बहुत सिंप्लिसिटी है इस सीरियल में, इसलिए मुझे बहुत अच्छा लगता है। कोई बहुत बड़ा दुश्मन नहीं आ जाता है। <laughs> सो विच इज़ शायद आपकी और मेरी लाइफ में भी ऐसे ही होता है। तो होता यह है कि अब अभिमन्यु, अक्षरा और आरोही तीनों की ट्रायंगल चल रही है। ऐसे में अभिमन्यु और अक्षरा आपस में मिलते हैं और शायद अक्षरा अब एक्सेप्ट कर लेगी कि that she is in love with Abhimanyu. अब ये मुझे नहीं मालूम है कि ये ड्रीम सीक्वेंस है या नहीं है। अब चौथे बिग बॉस की बात करती हूँ। बिग बॉस में अब बॉटम जो सिक्स हैं, अब उसमें से किसी को बचाना है, किसी को निकालना है, अब वो समय आ रहा है। और ऐसे में सभी लोग अपने अपनी फेवरेट और नॉट सो फेवरेट को चुनने या नहीं चुनने वाले हैं। अब ऐसे में तेजस्वी और करण की बात होती है और दोनों के बीच में कुछ मन मुटाव हो जाता है, डिफरेंसेस ऑफ ओपिनियन हो जाता है। उमर की बात एक बार करना बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि उमर जिस तरीके से लड़ रहे थे प्रतीक से, मुझे पता नहीं क्यों याद आ गई आसिम की, वो भी ऐसे ही लड़ते थे, इतने सुंदर दिखने वाले लड़ाई करते हैं, क्यों करते हैं यार। <laughs> चलिए फ्रेंड्स, मेरे पास ये इन्फॉर्मेशन थी और पवनदीप से रिलेटेड, अरुणिता से रिलेटेड, इंडियन आइडल से रिलेटेड कुछ और इन्फॉर्मेशन और भी मैं उस पर काम कर रही हूँ। जैसे जैसे वो कंफर्म होती जाएगी आपको बताती जाऊँगी। और क्या आप किसी और सीरियल के बारे में भी जानना चाहते हैं तो मुझे बताइएगा। जय हिंद।